तो यह आप बकरी पालन कर रहे हो नहीं तो कितनी बकरिया आपके पूल टोटली बाहर तो थोड़ी है बाहर पांत दस्ते बाकि बीस बची चलता हो तो कितना क्या कमाय अच्छी कमाय हो जाती इन बीस बकरियों में आपका सारा गुजार निकल जाता पचाजार और शाट चोटे चोटे बकरे जो है यह बड़े होने के बाद कितना पचाशाट जार तो सालाना कितनी आयों जाती है इनसे अगर कोई पालना चाहे तो आप जाए तीन लाक रुपे सालाना इनके बच्चों से इनके खाथ वगेरा तो यह मतलब बेरोजगार आदमियों के लिए कितने उमर कियोंगी है सालबर कि 10,000 बहुत अच्छी वक्री यह आपकी और यह जो दूद वाली बच्चों के साथ नहीं अच्छा, इनकी वाली इनकी मार यह 25,000 अच्छा बच्चों से यह इनके देख है लो यह एक बच्चा इनके साथ में और वह वक्री है तो यह इन रे बच्चे भी बहुत अच्छा आपके और यह जो कस्य वह भी इनी की ब्रीड है नहीं अच्छा यह की देख अपने इदर इस वक्रों की क्या रेट जैसे बिग जाएंगे आपके यह अभी आल पिला तो आयोडा अच्छा फिर कुर्बानी में यह सत्तर पचाश आर के आप गरीब आजमी जो है बेरोजगार उनके लिए यह बतारे बोत सुने रहा है मतलब इनसे अपनी कमाई करके अगर पचास वक्री हो तो जीवन आपने अच्छा कर सकता है जी बिल्कुल जी चलो दन्यवाज बैसाब आपने बहुत अच्छी जानकारी दी दन्यवाज नम अपना एक बार अड्रेस और मोबाइल नंबर बता दो जी तो आप हमें बताईए कि क्या वाव से है यह प्रेमाल बाइस रुपे के जी से ओल इंडिया में कहीं बी किसी को चीए तो आप सप्लाई कर दो जितने चीए पड़ा यही से अगर कोई मंगाना चाहे इस्टोक में तो आप जैसे आप से संपरा करके तो इस्टोक में मिल जाएका आपके बाइब कुल जी और क्या जैसे यह और इदर यह पंदरा रुपया यह क्या है यह फटगटे साब फटगट पंदरा रुपय के जी से इनको भी अच्छी तरक आती है जी जैसे इन लूंग को हरीपति जी से कहते हैं और यह फटगट जो गमार की होती हुआ है यह क्या की बावस है गमारी की क्या बावस है यह पंदरा सुरुपय क्योंटल और वह लूंग जो बता रहे हैं आप हरीपति का यह जो धेर है और अपने जो अज फटगट अगर किसी बावस हो चीए तो इनके इनके इंडिया में इनकी सप्लाई है और किसी भी बावस हो चीए तो यहां जो फटगट बखरी को अच्छी खाने के लिए मिलती है और इधर जो यह देख रहे हो अपने हरीपति और बखरी भी रखते हुँ तादा जी अपनी बक्री भी बता दो एक बार आप में अगर नमस्कार दादा जी आपने पहले आपने बक्रियों का भी बताया चारो का भी आपका ये कारोबार है और ये बेंस का भी आपका काम है बिलकुल है जी अपने बीडिंग के लिए रखा है तो एक बेंस का कितना क्या ले रहे हैं जार रुपे ये और इजनल अपना जो देशी है मुर्णा नसल देशी नसल वाला आपने जोत्पुर्ण नसल है जी तो क्या उमर होगी इसकी इसकी होगी इटा अठारा मेना अठारा मही निगा जी तो क्या प्राइज कर रहे हो बेचना हो तो इसको अभी तो पचास जार जी पचास जार जी जारा खोल के दिखाएंगे आप इदर थोड़ा सा देख नमेना तो देख रहे हो इनका और कॉंटेक्ट नमबर बता दो अपने अप बतादा बहुत अब्ट नमबर जो है इनकी जो यह इनका बेल मैसा इसकी कीमत कर रहे हैं पचास जार किसी भई को चीए तो आप इनसे कॉंटक्ट करके इसको खरी सकते हो यह ब्रेडिंग परपंच के लिए अभी इसकी उमर अठारा महीने बता रहे हैं वैसाब आजी बिल्कुल अठारा मिना जी जी तो दोस्तों यह बहुत अच्छा अपने पास है और जो प्योवर मुरा नसल का है यह तो यह भी बहुत अच्छा विजनेस है आपका कि यह जो अपने इससे रखके रोज के जो माई ने मतलब एक एक आध मैस तो आई जाती होगी ब्रेडिंग के लिए बिल्कुल जार देना पड़ता है तिल्ली का तिल एक खड़ी देनी पड़े और काकड़ा देओं इन में मतलब इसकी खुरा के यह तो दो बेंस आता तो यह जार अजार यह खा जाता पंद्रासोर रूपे पर डे आप इससे कमारे तो किसी गरीब के पास अगर यह हो तो बहुत अच्छी का अच्छा तो देख रहें वाई शाय सब्काइना दे हो वाइव इसाब भी आपने बहुत अच्छे जानकाली धी और यह गया तो इसी किमत भी कर रहे हैं पाचास अजार आप ले सकते और अटारा महीन हसे फहे बीड़ा झाल झाल